Hello students, class 11th accountancy unit third recording of business transaction में हम जर्नल एंट्री के क्वेश्चन को, प्रैक्टिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे डी के गोयल के बुक से। तो क्वेश्चन नंबर वन टू ट्वेल्व तक हमने कर लिया है। आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन से। चलिए स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन से। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि आप जो है जर्नल एंट्री के फॉर्मेट पर नरेशन के साथ बनाओगे। नरेशन वगैरह सारा मैंने आपको लिखना सिखा दिया है कि किस तरीके से सब चीज़ को हम लिखते हैं, बताते हैं, करते हैं। तो जो आपका ट्रांजेक्शन का शॉर्ट एक्सप्लेनेशन होता है उसको हम नरेशन कहते हैं और उसको आप लिखोगे अपने तरीके से, आप जो है उसको लिखोगे। तो पूरा फॉर्मेट पे बनाओगे, डेबिट क्रेडिट मैच करते हुए बनाओगे, नीचे को जो है टोटल आप करोगे। ये सारा काम आपको करना है। ये सारे काम इसलिए आपको करने कह रहे हैं कि ये सारे चीज़ों में हमको सिखाने की ज़रूरत आपको नहीं है। आप ये काम खुद से करोगे। जो सिखाने की ज़रूरत है, जहाँ जर्नल एंट्री बनाने में आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा है, वो एक्चुअली में सीखने वाली चीज़ है, तो वो हम आपको सिखाएंगे। बाकी फॉर्मेट, नरेशन, ये सब कुछ तो आप कर ही लोगे। चलिए तो स्टार्ट करेंगे हम आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन से। कहता है जर्नलाइज द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन्स। तो जो ट्रांजेक्शन गिवन है उसको जर्नलाइज करने के लिए कहता है। चलिए जो भी रिकॉर्ड करेंगे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखते हैं 2017 और डेट के कॉलम में आप लिखोगे 2017 और जनवरी एक फर्स्ट डेट को क्या कहता है? कहता है paid into bank for opening a current account. तो जो बिजनेसमैन का अकाउंट होता है वो करंट अकाउंट ही यहाँ पर होता है और करंट अकाउंट में जो है वो एक करंट अकाउंट ओपन किया गया है, ऐसा ट्रांजेक्शन का। ओके, तो paid into bank for opening a current account. तो यहाँ पर बैंक में दस हज़ार रुपया पेड किया गया है और क्या किया गया है, तो एक करंट अकाउंट को जो है ओपन किया गया है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है वो हम आपको समझाते हैं। ये बिजनेस है और एक बैंक अकाउंट ओपन किया गया है बैंक में। ये मान लीजिए आपका बैंक है, बैंक में पैसा डिपॉजिट किया गया, एक अकाउंट खुलाया गया दस हज़ार रुपया, और अकाउंट खुलाया गया इसका मतलब कि दस हज़ार रुपये डिपॉजिट किया गया बैंक में। बैंक में अगर बिजनेस का पैसा डिपॉजिट किया तो बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ गया। और बैंक क्या होता है यहाँ पर, आप मान लो कि बैंक यहाँ पे एसेट है और एसेट बढ़ता है तो डेबिट करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे, कितने से, दस हज़ार रुपया से आया। तो बैंक में दस हज़ार रुपया आ गया, दस हज़ार से डेबिट कर दिए। यहाँ पर क्या चला गया बिजनेस से, तो बिजनेस से यहाँ पर चला गया दस हज़ार रुपया।
बिजनेस से क्या चला गया, दस हज़ार रुपये क्या चला गया, कैश चला गया और बैंक में डिपॉजिट हो गया। तो बैंक बैलेंस तो बढ़ गया दस हज़ार से, तो बैंक अकाउंट को डेबिट कर दिया हमने दस हज़ार से। क्रेडिट what goes out, यहाँ पर कैश गया बिजनेस से, तो लिखेंगे यहाँ पर credit what goes out, cash जो है रियल अकाउंट के रूल से दस हज़ार रुपये बिजनेस से चला गया, तो क्रेडिट कर दिया हमने यहाँ पर कैश अकाउंट को। तो एक bank account current account open किया गया है, बैंक का बैलेंस बढ़ा। देखिए दोनों अगर आप देखे जगह मॉडर्न अप्रोच से, तो दोनों मॉडर्न अप्रोच से देखें तो दोनों आपके लिए एसेट है, बैंक भी और कैश भी। अब अगर एक एसेट बढ़ गया, एसेट रूल में बताया था आपको, यहाँ पर समझिएगा मॉडर्न अप्रोच से हम आपको बता रहे हैं, एसेट बढ़ता है तो डेबिट करते हैं, एसेट घटता है तो हम क्रेडिट करते हैं। ठीक है, एसेट का जो साइड होता है वो डेबिट होता है, लेकिन एसेट बढ़ेगा तो डेबिट करेंगे, घटेगा तो क्रेडिट करेंगे। यहाँ पर एक जो है करंट अकाउंट ओपन किया गया तो बिजनेस का ही बैंक बैलेंस बढ़ गया, यानी बैंक क्या है, एक एसेट है और एसेट जो है वो बढ़ गया, बढ़ गया तो बैंक अकाउंट को डेबिट किया यहाँ पर। ठीक है, यहाँ देखिए बैंक अकाउंट को क्या किए, डेबिट किए। दूसरा बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए कि बैंक का कैश कम हो गया, तो कैश भी तो एसेट होता है ना, कम हो गया, कम हो गया तो क्या करेंगे, क्रेडिट कर देंगे, तो कैश अकाउंट को हम यहाँ पे क्रेडिट कर दिए। तो यहाँ पर बिजनेस का बैंक बढ़ा, बैंक बैलेंस बढ़ा तो एसेट बढ़ा तो डेबिट कर दिए, बढ़ गया तो डेबिट कर दिए, डेबिट कर दिया मैंने। एक है कैश कम हो गया बिजनेस से क्योंकि कैश चला गया, तो हम क्या कर दिए यहाँ पे कैश को क्रेडिट कर दिए, क्रेडिट कर दिए तो बैंक टू कैश ये होगा, एक बैंक अकाउंट अगर ओपन करना है तो। क्लियर है बात? अच्छा, इसके बाद कहता है तीन जनवरी को एक ट्रांजेक्शन है, ये है आपका goods sold for fifty thousand and amount was deposit into bank, सामान बेचा गया है। थोड़ा सा घुमा करके लिखेगा कोई बात नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बिजनेस ने क्या किया है, सामान बेचा है, और किसको बे-, कैसे बेचा है, तो कैश में बेचा है, किसी को भी बेचा है उससे हमको कोई लेना देना नहीं है। कैश में बेचा है, सामान चला गया बिजनेस से, सामान क्या चला गया, गुड्स चला गया बिजनेस से, बेच दिया है, चाहे उधार में बेचे चाहे कैश में बेचे, गुड्स चला गया बिजनेस से। तो यहाँ पर गुड्स गया यानी बिजनेस का स्टॉक कम हो गया, और स्टॉक कम हो गया तो रियल अकाउंट के रूल से क्रेडिट वाट गोज आउट, हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, गुड्स को लिखेंगे, लेकिन गुड्स की जगह हम क्या लिखते हैं, सेल्स अकाउंट, तो सेल्स अकाउंट लिख दिए। और कितने का जो सामान है वो चला गया, पचास हज़ार रुपये का बिजनेस का स्टॉक कम हो गया, तो क्रेडिट वाट गोज आउट यहाँ पर पचास हज़ार का सामान चला गया रियल अकाउंट के रूल से। गुड्स गया तो credit what goes out real account के रूल से, हम यहाँ पे गुड्स लिखते हैं, लेकिन हम गुड्स सोल्ड किए हैं तो हम गुड्स की जगह पे क्या लिखेंगे, सेल्स लिखेंगे, क्योंकि सेल्स वर्ड का इस्तेमाल बिजनेस में गुड्स सोल्ड के लिए ही होता है, इसीलिए हम गुड्स ना लिख करके यहाँ पे सेल्स लिखेंगे, कई बार बता चुके हैं। अच्छा, इसके बाद बेचा गया है और जो पैसा है वो कहाँ डिपॉजिट करा दिया गया है, उसको बैंक में डिपॉजिट कर दिया। तो बिजनेस के पास कैश आया तो कैश अकाउंट को हम डेबिट करेंगे, लेकिन कैश बिजनेस में नहीं आया, कहाँ आया, बिजनेस के बैंक में आया। तो यहाँ पर कैश ना इंक्रीज होकर के बैंक बैलेंस इंक्रीज हुआ है, इसीलिए यहाँ कैश की जगह हम क्या लिखेंगे, बैंक। क्योंकि ये पैसा जो पचास हज़ार रुपये आया ना, ये बिजनेस क्या किया, अपने ही अकाउंट में जा करके डिपॉजिट कर दिया यहाँ पर। तो यहाँ पर बैंक बैलेंस बिजनेस का पचास हज़ार बढ़ गया। अगर कैश सीधा लाता तो यहाँ पर क्या लिखते हैं, अगर कैश में आता तो यहाँ पर हम कैश करते हैं, क्योंकि बिजनेस में पैसा आया। अरे यही बिजनेस का पैसा तो बैंक में आया, तो कैश की जगह क्या लिख देंगे, बैंक लिख देंगे, बात खत्म। क्लियर है? तो क्या बनेगा इसका, bank account debit to sales. यहाँ पे सामान बेचा गया है और जो अमाउंट कलेक्ट किया गया है पचास हज़ार रुपया, उसको बिजनेस के बिजनेस में अपने बैंक अकाउंट में रखा, बैंक में डिपॉजिट कर दिया। तो bank account debit to sales account यहाँ पर एंट्री बनेगा। क्लियर है? इसके बाद सेवन, सात तारीख का transaction, amount withdrawn from bank, bank से जो है वो पैसा निकाला गया। चलिए ठीक है, यहां पर क्या किया गया है कि बैंक से पैसा निकाला गया है। देखिए यहां पर ये बिजनेस हो गया, इसको लिख देते हैं तरीके से हम, देखिए बात समझिएगा, ये है बिजनेस और ये है बैंक। किसका बैंक है? बिजनेस का ही बैंक अकाउंट यहाँ पे खुला है, बिजनेस का जो अकाउंट है वो इस बैंक में है। अब क्या किया गया है, बिजनेस से विड्रॉ किया गया है, amount withdrawn from bank, bank से पैसा निकला और कहाँ आया, बिजनेस में आया आपका। तो एक एसेट, चाहे आपका बोलो कैश, यहाँ पर यहीं पर समझना, एस कैश तो आपका एसेट है। अब यहाँ पर समझना बात को, बिजनेस में कैश आया ना, बैंक से आया तो क्या आया बिजनेस में, बैंक से कैश निकल करके कहाँ आया, बिजनेस में आया। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू सोचना, तो बिजनेस का एक एसेट बढ़ गया, कैश बढ़ गया, ठीक है। क्या बढ़ गया बिजनेस का, कैश बढ़ गया, तो एक एसेट बढ़ गया। कैश को हम क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, नॉमिनल को डेबिट what comes in, या फिर एसेट बढ़ा बिजनेस के लिए तो यहाँ पर हमने डेबिट कर दिया। क्या बढ़ा, बिजनेस में कैश आया बैंक से, तो बिजनेस में कैश इंक्रीज किया, कैश एसेट होता है, कैश एसेट होता है, और ये इंक्रीज किया, इंक्रीज किया तो हम डेबिट करेंगे कैश को, तो हम डेबिट कर देंगे किसको, कैश को, कैश अकाउंट डेबिट। कितना आया है बिजनेस में, पंद्रह हज़ार पे। तो पंद्रह हज़ार से हमने कैश को क्या कर दिया है यहाँ पर, डेबिट कर दिया। कोई कंफ्यूजन? अब देखिए, तो जब कैश आया बिजनेस में तो बिजनेस का जो बैंक बैलेंस था वो डिक्रीज करेगा, क्योंकि कैश निकला है कितने का, पंद्रह हज़ार का। तो पंद्रह हज़ार से बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू सोचिएगा, पंद्रह हज़ार से एसेट इंक्रीज किया, लेकिन उधर ही दूसरे साइड जो आपका ये बैंक है इससे में से पंद्रह हज़ार का बैंक बैलेंस, बिजनेस का ही पंद्रह हज़ार का बैंक बैलेंस कम हो गया, एक बिजनेस में बढ़ गया और बिजनेस का ही क्या हो गया, एक बैंक बैलेंस कम हो गया। तो बैंक क्या है, वो भी एसेट है यहाँ पर, और वो डिक्रीज कर गया तो क्रेडिट कर देंगे किसको, बैंक अकाउंट को। तो यहाँ पर हम क्या कर दिए, टू बैंक अकाउंट को हमने क्या कर दिया, पंद्रह हज़ार से क्रेडिट कर दिया। एसेट बढ़ता है तो डेबिट करते हैं, डेबिट कर दिया मैंने कैश को। एसेट घटता है तो क्रेडिट करते हैं, क्रेडिट कर दिया मैंने बैंक को। तो बैंक से पैसा निकाला तो cash account debit to bank account, cash बढ़ गया बिजनेस में और बिजनेस का बैंक बैलेंस कम हो गया, इसीलिए बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर दिए हैं। चलिए, ये बात आपको समझ में आई होगी। इसके बाद सात तारीख के बाद है आपका गुड्स सोल्ड फॉर कैश। बहुत आसान आपका जनरल एंट्री यहाँ पे दे रहा है। सात तारीख के बाद दस तारीख, बिजनेस ने सामान बेचा, कैश में बेचा, तो बिजनेस में कैश आया, debit what comes in, cash account को हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे, और टू बिजनेस ने क्या किया, सेल किया, तो सेल्स अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। बिजनेस से गुड्स चला गया और कैश आया, बिजनेस से गुड्स चला गया और बिजनेस में कैश आया, तो चूंकि कैश आया बिजनेस में, debit what comes in, debit कर दिए, और क्या हुआ, गुड्स चला गया तो credit what goes out, stock कम हो गया, तो हम यहाँ पे सेल्स को क्रेडिट कर दिए। क्लियर है बात? कितने का ये हो गया आपका, एक मिनट, अमाउंट अमाउंट अमाउंट, अच्छा यहाँ पर अमाउंट जो था थोड़ा आपका गड़बड़ हुआ है, कोई बात नहीं, गड़बड़ सिर्फ अमाउंट में हुआ है। यहाँ पर जो अमाउंट विड्रॉ था ना बैंक से, वो आपका पंद्रह हज़ार नहीं था, बल्कि आप लाइन से देखिएगा यहाँ पर, तो ये आपका बीस हज़ार था। अमाउंट गड़बड़ हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है इससे। यहाँ पर पंद्रह हज़ार की जगह क्या कर दीजिए, बीस हज़ार कर दीजिए, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार जो भी अमाउंट है उससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर आप बीस हज़ार कर दीजिएगा, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, क्वेश्चन गिवन रहता है तो ठीक है। तो यहाँ पर सेम चीज़ हुआ, पंद्रह हज़ार को ना मान के वहाँ पे आप बीस हज़ार मान लीजिएगा, कोई डाउट नहीं, वही चीज़ हुआ आपका।
आ, कितने से घटा आपका एसेट? बीस हज़ार से, तो बीस हज़ार से हमने क्रेडिट कर दिया। कितना से बढ़ा आपका कैश? बीस हज़ार से, तो बीस हज़ार डेबिट कर दिए। सेम चीज़ रहेगा, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, जो भी रहे आप उसी पे करिएगा। थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया यहाँ पर। अच्छा, इसके बाद सात तारीख और दस तारीख बेचा गया कैश में, ये है आपका पंद्रह हज़ार का। तो पंद्रह हज़ार का जो है वो सामान कैश में बेचा गया, बिजनेस के पास कैश आया पंद्रह हज़ार पे और स्टॉक बिजनेस का चला गया पंद्रह हज़ार का। तो कैश आया पंद्रह हज़ार रुपये, डेबिट what comes in, पंद्रह हज़ार को हमने डेबिट कर दिया और क्रेडिट what goes out यहाँ पर पंद्रह हज़ार से जो है स्टॉक कम हो गया बिजनेस का, तो टू सेल्स अकाउंट ये कर दिया मैंने। अच्छा, इसके बाद ये सब तो सिंपल जनरल एंट्री है। बारह तारीख का क्या कहता है? बारह तारीख को कहता है अमाउंट डिपॉजिट इनटू बैंक। फिर से वही जो है आपका कहा गया है कि अमाउंट जो है वो कहाँ डिपॉजिट कर दिया गया है? बैंक में डिपॉजिट किया गया है। ठीक है, बैंक में जो है अमाउंट वो डिपॉजिट किया गया है। अब इसका जनरल एंट्री हम बनाते हैं। देखिए यहाँ पर क्या किया गया था, बैंक से निकाला गया था। अब सेम चीज़ आपको हम यहाँ से समझाएंगे। बिजनेस को थोड़ा लंबा कर देते हैं और बैंक को दो पार्ट में बांट देते हैं। बैंक ही है आपका, है ना। देखिए अब दूसरा ट्रांजैक्शन समझाते हैं आपको। Amount deposit into bank, bank में डिपॉजिट किया गया अमाउंट को, यहां से कैश निकला और कहां चला गया, बैंक में चला गया। बिजनेस से, ये है बिजनेस, बिजनेस से कैश निकला और कहाँ डिपॉजिट कर दिए, बैंक में डिपॉजिट कर दिए। इसी का जनरल एंट्री जो है पूछता है, बनाने को कहता है। बिजनेस के लिए कैश, अब यहाँ पे हटाओ, कैश या बैंक एसेट है दोनों, बैंक बैलेंस हो बिजनेस का या कैश बैलेंस हो तो एसेट है एक तरह से बिजनेस के लिए। अब बताइए बिजनेस से क्या जा रहा है, कैश जा रहा है बिजनेस से। अमाउंट देख लेते हैं, बारह हज़ार रुपये। तो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचिएगा, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचिएगा कि कैश जा रहा है तो यहाँ पर बारह हज़ार को क्या करेंगे, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक एसेट डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, क्या डिक्रीज कर रहा है, कैश जा रहा है तो कैश डिक्रीज हो रहा है, इसलिए कैश को क्रेडिट कर देंगे।
दूसरे साइड ये पैसा चला गया निकल करके कहाँ, बैंक में आ गया, तो बैंक बैलेंस बिजनेस का बढ़ गया, यानी एक एसेट बिजनेस का बढ़ गया। बढ़ गया तो डेबिट कर देंगे, क्या बढ़ गया, बैंक अकाउंट बिजनेस का बढ़ गया, तो बैंक यहाँ पर डेबिट कर देंगे और कैश यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे। सिंपल। अब इसका जनरल एंट्री बना लेते हैं। क्या करेंगे, डेबिट है बैंक अकाउंट, तो लिखेंगे, नियम से बता रहे हैं, bank account debit to business से क्या गया, कैश गया, तो कैश कम हो गया, कितना, बारह हज़ार रुपये यहाँ पर हमने लिख दिया, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़। कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए। बिजनेस का ही पैसा बैंक में डिपॉजिट किया गया, तो बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ गया, तो यहाँ पर, अ, बैंक अकाउंट को डेबिट कर दिए, और बिजनेस से कैश कम हो गया तो यहाँ पर हमने कैश को क्रेडिट कर दिया। एक तरीके से आप ये भी कर सकते हो कि क्रेडिट what goes out, यहाँ पर कैश जो है बारह हज़ार रुपये चला गया बिजनेस से। ठीक है, तो देखिए मॉडर्न अप्रोच हो चाहे ट्रेडिशनल अप्रोच हो, दोनों हमारा यहाँ पर काम आने को है। लास्ट ट्रांजैक्शन है आपका, कहता है गुड्स परचेस किया गया है और पेमेंट मेड बाय चेक, तो goods purchased and payment made by cheque. Goods purchase किया गया है पच्चीस हज़ार रुपये का और पेमेंट चेक से किया गया है। कोई बात नहीं, इसको हटाते हैं। गुड्स परचेस किया है बिजनेस ने, तो <clears throat> stock बढ़ेगा बिजनेस का, आप यहाँ पर परचेज अकाउंट को डेबिट कर देना। सबसे पहले डेट लिख देना आप फोर्टीन जनवरी। क्या लिखोगे, चाहे उधार में खरीदे बिजनेस चाहे कैश में खरीदे, स्टॉक तो बढ़ेगा, इसलिए हम यहाँ पे परचेज अकाउंट को तो डेबिट करेंगे। टू पेमेंट किया गया है यहाँ पर, कैश में किया गया था तो कैश चला था बिजनेस से, क्रेडिट वाट गोज आउट, लेकिन चेक के थ्रू पेमेंट किया गया है, इसीलिए हम कैश की जगह पे क्या लिख देंगे, बैंक लिख देंगे, क्योंकि बिजनेस का बैंक बैलेंस कम हो जाएगा। क्लियर है? तो एंट्री बनेगा यहाँ पर, अ, purchase account to bank account, कितने का, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। चलिए पच्चीस हज़ार का यहाँ पर हम जो है गुड्स बिजनेस ने परचेस किया। तो जो भी आप रिकॉर्ड करते हो वो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ही होना चाहिए। और ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बताएंगे। और यहाँ तक जो भी अगर डाउट रह जाता है फिर भी तो हम आपके सवाल का फिर से जवाब देंगे। फ़िलहाल, अ, सारे जो, जो भी मैंने आपको क्वेश्चन या जो भी ट्रांजैक्शन को बताया है, सारे रूल से, नियम से भी बताया है। आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे वैसा ही आपका सारा क्वेश्चन बनता चला जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you.